प्रथम पुज्य हो तुम्ही कजानन तुम्ह शुब करता फिद्न बिनाशण गणेश लेला मैं सत्य हूँ, सब के लिए पक्षपात रहित और समस्त आशा कांग्षाओं से मुक्त हूँ मैं सत्य में निश्था रखने वाला व्यक्ति मेरी ही तरह होना चाहिए, तभी उसमें सत्य की प्रतिष्था सुरक्षित रह सकती है जहां आशा कांग्षा या पक्षपात होगा, वहां मुझ सत्य का अभाव रहेगा और जहां सत्य का अभाव होगा, वहां अशान्ती उपद्रव और हानी होना निश्थ है, मैं सत्य हूँ महर्शी जम्दग्नी वा मातारेणुका की महातेजैस्व उत्रव वह भगवान शिव के परमशिष्ष परसुराम ने धर्ती से समस्तुक्षत्री राजाओं का नाश करने की जो प्रतिग्या की थी, आज उसे पूर्ण कर, परसुराम परमपिता ब्रह्मा के समक्षा कर, उन से आगे के कारियादेश के लिए परार्धना करते हैं, हे परमपिता, मैंने अपनी प्रतिग्या के अनुसार, सुख्षाचारी, आतताई, और प्रजा उत्पीडग राजाओं का दिनाश कर दिया है, हे स्त्रसुरा चाहिता, मुझे उप्देश दीजे, कि मुझे क्या करना वत्सराम, इस संसार में समस्त बंधू बांधव, स्वजन, माता पिता, यहां तक की अपने इश्ट देव से बड़ा स्थान गुरू का होता है, गुरू ही भक्ती देते हैं, शक्ती देते हैं, और उत्तम ज्यान देकर भवसागर पार कराते हैं, अताह मेरा परमर्ष है, कि इस मंगल सुरूप कल्यान मूर्ती, समस्त ज्ञान विज्ञान की अधिश्ठाता, अपने गुरू, शिवजी की शेरन में जाओ, हे परमपिता, मैं आपके अधेश का पालन करते हुए, शिग्र कैला चाता हूँ, आपने सत्ति का है पता मा, अगवान शंकर के देवे, अस् आग्या पता मा, आग्या पता मा, आग्या पता मा, अधार महादेव, आदारीय रेणू का नंदर, मेरा प्रणाम श्रीकार की जी जी, परम गुरुदेव अगवान शंकर आप सब का भला करें इस कहलाश पर बहुत समय के पश्चाद आपके दर्शन हो रहे हैं क्या आप अपने गुरुधाम को ही भूल गए महत्मन भाईयों अत्याचारी आतताई राजाओं को समाप्त करने में कई वर्श लग गए इस बीच यहां आने का उफकाशी नहीं मिला अनाचारी प्रजा उत्पीड़क राजाओं को समाप्त करने की पृतिग्या पून होते ही मैं आज यहां चला आया कि गुरुदेव के दर्शन करने के लिए आपका इस कैलाश पर स्वागत है पधारिये अंदर पधारिये पधारिये महत्मन एब reclatar तेल अंदर महत्ता को बखना एकश और स्वागतर गुलिएमा होते ही है मैं आपकाश सब्सक्राद करने संद्सक्राद पर सुना है श्रीमान जी इस समय मेरे माता-पिता विश्राम कर रहे है कि इस समय आप अंदर नहीं जा सकते हैं बालक तुम मुझे नहीं जानते हैं मैं बगवान शंकर का शिश्राम हूं अब जो कुछ भी है वो ठीक है पर इस समय अब भवन में प्रविश्ट नहीं कर सकते हैं आप चाहें तो मैं आपके लिए पिताश्री से पूछ कर आ सकता हू पर तब तक आपको यहीं पर प्रतीक्षा करनी होगी तुम दोनों बालक कौन हो क्या तुम दोनों यहां पर प्रग्यादारी के खेल खेल नहीं हो श्रीमान जी सोच विचार कर बोलिये मैं माता पार्वती नंदन गणेश हूं और यह मेरा भाई कार्थी के हैं बालक को तुम दोनों मेरे गुरुपुत्र होने के नाते हैं मेरे भाई हुए मैं यहां वर्षोबाद आया हो ना इसलिए आप दोनों के बारे में नहीं जानता देखो मेरे गुर्देव ने मुझे कि अधिकार दे रखा है आप मुझे भगवान शंकर और माता पार्वती के दर्शन करने के लिए अंदर जानते करतव यह पालन के सामने संबंधों का कोई मूलिया नहीं होता श्रीमान जी कि इस समय तो आप किसी भी हालत में भीतर प्रवेश्ट नहीं कर सकते समझे कि अपने आपको भगवान शंकर का शिश्य कहते हो और शिवधाम के अनुशासन की उपेक्षा करते हो कैसे शिश्य हो तुम क्या पिताश्री से आपने इसी उद्धन दटा का पाठ पड़ा है सोच लो समझ लो हम दोनों के रहते हुए आप बीतर प्रविश्ट नहीं कर सकते मैं याओ श्रीमान मैं यहाँ उश्नी मन्जी दो प्रजल थले पुहारे लेला अजी लेचे खुंभ मतले तुम्हारे लीला जो दिखता है जो खच्च्ची यहां देखिए श्रीमान का बयायां देखिए बी में अवास अवासो ओा ख上 है उनने का अ श्रीमान हाईँ हाईँ हुआ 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 हु अ कि अ फजह खें दो हो जो खुरिव हुः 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 हुआ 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 हु हाँ, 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 इवख आयाँ कि अर फिर सभी, जाला रायर, रदास सॉफर सॉफर एफे हुब धर άप सर पुरम्ण ढोन में ंते हुब हे तढ कि अरनन् nenhumускे थको… हुब जाती हुब फजडरна माँटे, माँटे! माँटे, माँटे, माँटे! माँटे, माँटे! पारवती, कैलाश में आज ये विचित्र सा कोला हल कैसे हो रहा है, आज आवज ये ही कुछ दुरगटना घटी है, हमें बाहर चल कर देखना चाहिए, मेरा तान, मेरा तान, चल करना अकी, कर देखना के यारवती, हमेती हुआ, हमादे हमेर आगे ओरया आए पारावती, के एन हमेटी, ऑ Euh, ज आमादेव! पुत्र काड़ते के? यह सब कुछ क्या हुआ? माते, यह परुश्रम दुवार में प्रवेश करने का हट कर रहे थे भाई श्री गनेशने ने समझाया और दुवार में प्रवेश करने की अनुमति नहीं दी परुश्रम शक्ती प्रयोग पे उतराया स्वामी एक और हमारा पुत्र श्री गनेश और दूसरी और आपका शिश्र परशूरा किसका दोश है इसका निरने शीग्र करे स्वामी यद्यपी मैं आपकी धरम पत्नी सर्वशक्ती संपन्न गौरी हूँ किन्तु आपके रहते निरने मैलू यह शास्त्र मर्यादा और धर्म के प्रतिकूल है राम तुम ब्रह्म कुल में पैदा हुए होना तुम महर्शी जम दिगने के पुत्र और योगियों के गुरू शिवशंकर के शिश्य होना लक्षमी के अंज से उत्पन सती रेडू का तुम्हारी माता है मुझे तो यह समझ में नहीं आ रहा कि किस दोश के कारण तुमने यह दुशकर्म किया है यह अमोग पर्शु जो तुम्हें दुश्टों के दमन के लिए मिला है उससे उससे तुम्हें गुरू पुत्र पर चला दिया इससे अच्छा तो तुम्हेरे पुत्र का मस्तगी काट देते मेरे पुत्र श्री गनेश ने तुम्हारे दिव्य पर्शु का सम्मान रखा है अन्यथा तुम्हारे जैसे हजार पर्शु राम को मारने के शम्ता रखता है मेरे पुत्र तुम्हारे इस दुश्कर्म के लिए अब मैं ही तुम्हें दंड दूंगी तुम्हें पुट्परी जै कुट्परी मार्ण रखता है जै कुट्परी जैकु का सम्मान रहीं जै कुट्की युछी बंद मने हासे ने चिसी हमें डेस चिस्त अर्चिनी प्रचेन औरी रादार करा जिनी और शारी दीता दूरे माते से वले शारी जुछी जै दूर्डे, जै दूर्डे, जै जै माँ शुल मुंद भारवी, घरा भिदाद भारवी, दिरे दिरोजिवी, भारजा भी मिन्द आसनी शुल मुंद भारवी जै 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 जै